भारत में कुछ बड़े शहरों को छोड़कर अगर आप किसी छोटे शहर या ग्रामीण क्षेत्र में किसी यंग लड़के या लड़की से पूछें कि आपकी आकांक्षा क्या है तो अधिकतर लोग कहेंगे कि वो एक सरकारी नौकरी चाहते हैं। और ये बात ठीक भी है क्योंकि सरकारी नौकरी में पैसा अच्छा है जो जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, पर्क्स मिलते हैं, वो भी अच्छे हैं, पेंशन इत्यादि। सरकारी नौकरी में पावर भी जुड़ी हुई है, सिक्योरिटी भी उससे जुड़ी हुई है और सरकारी नौकरी से सामाजिक प्रतिष्ठा भी जुड़ी हुई है। तो ये सारे तो सरकारी नौकरी के डेफिनेटली फ़ायदे हैं, पर अगर आप आंकड़े देखें तो पिछले कुछ सालों में जैसे रेलवेज़ में नब्बे हज़ार नौकरियाँ निकली और दो करोड़ लोगों ने अप्लाई किया। उत्तर प्रदेश में 370 पियोन, सरकारी पियोन की नौकरी निकली और 23 लाख लोगों ने अप्लाई किया। वेस्ट बंगाल में सरकारी ग्रुप डी की 6000 वैकेंसी निकली और 25 लाख लोगों ने अप्लाई किया। महाराष्ट्र में 1100 पुलिस कांस्टेबल की नौकरियों के लिए 2 लाख एप्लीकेशंस आई। तो अगर आप इन आंकड़ों को देखो तो सरकारी नौकरी जो है वो एक लॉटरी की तरह है कि आपने लॉटरी का टिकट खरीदा है, निकल गई तो निकल गई। इसको हम Narrow-Framing भी कहते हैं। जब कोई व्यक्ति जब प्लानिंग करता है तो वो बहुत कम विकल्प अपने सामने रखता है, तो उसको Narrow-Framing कहते हैं। आज के दिन ये ज़्यादा ज़रूरी हो गया है कि जो यंग लड़के लड़कियाँ हैं, जब वो अपने करियर के बारे में सोचें, अपनी जीविका के बारे में सोचें, तो वो Scenario-based Planning करें। मान लिया आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, तो आप कहेंगे कि मेरा प्लान ए तो ये है कि मैं सरकारी नौकरी की तैयारी करूँगा या करूँगी, और उसके बाद अगर बाई चांस नहीं निकले तो प्लान बी क्या है। तो हो सकता है प्लान बी आपका हो कि अच्छा एक और अटेम्प्ट आप लेंगे सरकारी नौकरी के लिए, पर उस अटेम्प्ट में क्या आप पूरा वक्त फिर से पढ़ाई करेंगे, आप कहीं जाके कोचिंग लेंगे, ट्रेनिंग लेंगे जिसमें और ज़्यादा पैसे भी लगते हैं, या आप कहेंगे कि आप कोई पार्ट टाइम कुछ पढ़ाई कर लेंगे या पार्ट टाइम कोई और नौकरी कर लेंगे। और फिर अगर सेकंड अटेम्प्ट में भी नहीं निकले तो क्या आप फिर सरकारी नौकरी का ही ख्वाब देखते रहेंगे, या आपने कोई Scenario-based Planning करी हुई है, अगर आप नहीं निकले तो आप अपना, आपका प्लान बी क्या है, आपका प्लान सी क्या है। तो Narrow-Framing के बदले Scenario-based Planning करना, जहां आपके पास ज़्यादा विकल्प हैं, वो एक ज़्यादा अच्छा तरीका है सोचने का। यही नहीं, अगर आप फिर भारत में आंकड़ों को देखेंगे तो जो वर्किंग पॉपुलेशन है उसका अंदाज़न 90% से ज़्यादा लोग जो हैं भारत में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, कि सरकारी नौकरी या प्राइवेट कंपनी की नौकरी छोड़िए, अधिकतर लोग जो हैं वो काम करते हैं जहाँ जीविका महीने से महीने आप क्या कमाएँगे इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। सरकार के अपने आंकड़े हैं कि वर्किंग पॉपुलेशन का तकरीबन पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा लोग तो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, कोई तैंतीस परसेंट लोग कैजुअल लेबर हैं और चाहे सरकारी हो या प्राइवेट सेक्टर की नौकरी, बंधी हुई आय वाली जो नौकरियाँ हैं वो तो केवल सत्रह परसेंट लोगों के पास हैं। पर अर्थव्यवस्था जिस तरीके से बदल रही है, टेक्नोलॉजी की वजह से जिस तरीके से अर्थव्यवस्था बदल रही है, अच्छी खबर यह है कि इवन अनऑर्गेनाइज्ड या self-employment वाले सेक्टर में कई सारे नए अवसर जो हैं वो सामने आ रहे हैं। जैसे मैं गाँवों में जाके वर्कशॉप्स करता हूँ तो मेरी यंग लड़के लड़कियों से बातचीत होती है और उदाहरणतः मैंने एक जगह सुना उत्तर प्रदेश में कि एक लड़के ने जिसके जिसके पिताजी कारपेंटर थे, यानी कि निम्न आय की फैमिली थी, उन्होंने उसने एक फ़ोटोग्राफी की दुकान अपने गांव में खोली है। तो मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा अवसर है क्योंकि मीडिया की वजह से जो है वो आकांक्षाएं बढ़ रही हैं और आज के दिन गांव में भी आप शादी में या किसी और त्यौहार में या किसी और अवसर में फ़ोटोग्राफी या वीडियो बनाने की जो है वो डिमांड जो है वो मांग जो है वो बढ़ रही है। तो फ़ोटोग्राफी का स्टूडियो खोलना मुझे लगता है एक अच्छा आइडिया है और मैं उनको सुझा रहा था कि आज के दिन अगर आपने एक कैमरा में इन्वेस्ट किया है, कैमरा ख़रीदा है, तो आज के दिन हो सकता है कि आप ऐसा सोचें कि जो ड्रोन है, पॉकेट ड्रोन्स जो कहलाते हैं, वो आज के दिन सात आठ हज़ार रुपये से के करीब आ जाते हैं, जिनमें एच डी कैमरा भी लगा होता है। तो आप अप, अपनी डिमांड बढ़ाने के लिए आप ये भी ऑफ़र कर सकते हैं कि आप आ, किसी शादी में स्टिल फोटोग्राफी करेंगे, वीडियो फोटोग्राफी करेंगे और आप एक पॉकेट ड्रोन उड़ा के ड्रोन बेस्ड फोटोग्राफी भी करेंगे। क्योंकि जब फोटोग्राफी के पीछे जो मकसद है वो है अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ाना, तो अगर आप किसी को ये ऑफ़र करेंगे कि मैं आपकी ड्रोन बेस्ड फोटोग्राफी भी कर सकता हूँ, तो लाजमी है कि वो आपको ज़्यादा पैसा जो है वो देने को तैयार हो जाएगा। एक और उदाहरण है कि उत्तर प्रदेश में ही एक स्कूल में मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ पर वो अपना प्रिंटिंग का काम एक लोकल प्रेस में देते हैं और उस लोकल प्रिंटिंग प्रेस में एक जो यंग लड़का है वो उनकी डिज़ाइनिंग करता है। तो मैं उनको सुझा रहा था कि आज के दिन क्या हो गया है कि मोस्ट लाइकली वो जो लड़का है उसने कोई फॉर्मल ट्रेनिंग डिज़ाइनिंग की नहीं ली होगी, पर आज के दिन दो बातें हैं। एक ये कि इंटरनेट में इतनी सब वीडियोस, यूट्यूब वीडियोस वगैरह अवेलेबल हैं कि आप खुद से अपने को बहुत कुछ सिखा सकते हैं, और दूसरा ये कि कई सारे फ्री टूल्स आ गए हैं, जैसे कैनवा डॉट कॉम करके एक टूल है जहाँ पर कि हज़ारों टेम्पलेट्स हैं, मुफ्त की टेम्पलेट्स हैं, जो जिनमें बहुत अच्छी कलर स्कीम, बहुत अच्छे फॉन्ट कॉम्बिनेशन, इस तरीके की चीज़ें, विजिटिंग कार्ड हो, बुक कवर हो, ये सब मिलते हैं। तो अगर इसी लड़के को अगर ये बात पता हो कि कैनवा डॉट कॉम जैसे टूल का इस्तेमाल करके और यूट्यूब में जाके खुद से सीख के वो अपना, अपनी प्रतिभा बढ़ा सकता है तो उसकी कमाने की जो क्षमता है वो भी बढ़ जाएगी। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि आज के दिन बहुत संकीर्ण विकल्प नहीं सोचने चाहिए, हमें Narrow-Framing नहीं करनी चाहिए और ये सारी जो नए अवसर आ रहे हैं इनके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि जब हम जब एक कोई यंग लड़का या लड़की अपने फ्यूचर करियर के बारे में सोच रहे हैं तो उनको ये भी सोचना चाहिए कि उनका रुझान क्या है, उनका इंटरेस्ट कहाँ पर है। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि हमारा रुझान कहीं और होता है पर हम काम कुछ और करते हैं क्योंकि हम पैसा कमाना चाहते हैं। आज की दुनिया में क्या हो गया है कि प्रतिभा जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। ज़्यादा पैसा कमाने के लिए, आगे जाके ज़्यादा सक्सेसफुल होने के लिए टैलेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप कोई ऐसा काम सिलेक्ट करते हैं जिसमें आपका इंटरेस्ट है तो लाजमी बात है कि आप उसमें ज़्यादा मेहनत करने को तैयार होंगे और क्योंकि आप ज़्यादा मेहनत करने को तैयार होंगे इसलिए आपकी जो प्रतिभा है वो भी बढ़ेगी। इसके विपरीत अगर आप कोई ऐसा काम ढूंढते हैं जिसमें आपका रुझान नहीं है तो फिर होगा क्या कि कुछ सालों बाद आप बोर हो जाओगे, आप उसमें मेहनत करने को नहीं तैयार होगे और पहला दरवाज़ा तो खुल जाएगा उस नौकरी का, पर आगे जाके उसमें आप कितने सक्सेसफुल होंगे उसकी संभावना कम है क्योंकि आप फिर अपनी प्रतिभा जो है उसको बढ़ा नहीं रहे हैं। यहाँ ये बात भी है कि प्रतिभा अनुसार काम तो करना आप चाहते हैं, पर आपकी जो जीवन परिस्थिति है वो कुछ ऐसी है कि वो वो अलाउ नहीं करती है। तो ये बात बिल्कुल मानने वाली है क्योंकि जीवन परिस्थितियाँ जो हैं, बहुत सारे हमारे जो डिसीजंस होते हैं वो लाइफ सिचुएशन पर डिपेंड करते हैं। तो अगर ऐसा है कि आपको काम तो करना है अपने रुझान का, पर जीवन परिस्थितियाँ वो आपको नहीं अलाउ करती हैं, तो कम से कम अगर आपको एक क्लैरिटी है कि आपका इंटरेस्ट है कहाँ पर, तो आप इस तरीके की प्लानिंग कर सकते हैं कि आज तो हम यहाँ पर हैं पर हम यहाँ जाना चाहते हैं, यहाँ जुनून हमारा जो है वो यहाँ पर है। तो फिर अगर ये पता है कि आज हम कहाँ हैं और कहाँ जाना चाहते हैं, तो कम से कम हम कोशिश कर सकते हैं अपनी तरफ से कि हम कोई ऐसा रास्ता ढूंढें कि हम वहाँ तक पहुँच जाएँ जहाँ हमारे को जेन्युइनली इंटरेस्ट है। बहुत सारे लोग जो अपना इंटरेस्ट जानते हैं पर उसको नहीं फॉलो करते हैं, अपने पैशन को नहीं फॉलो करते हैं, तो उसका ज़्यादातर कारण ये होता है कि उनको चिंता होती है कि लोग क्या कहेंगे, यानी कि वो एक बहुत तुलनात्मक जीवन जी रहे होते हैं। तो ये जो एक माइंडसेट है ये बदलना मेरे को लगता है बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुझे लगता है कि जीवन जीने के दो तरीके हैं। एक तरीका है इनसाइड आउट। इनसाइड आउट से मेरा मतलब है कि आपको समझ में आता है कि आपका रुझान क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है, और आप फिर अप, अपना जो टैलेंट प्रतिभा है वो उसमें बढ़ाते हैं और वो काम करते हैं, और आप इस पे ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं कि फिर लोग क्या कहेंगे। दूसरा तरीका है आउटसाइड इन, कि आपको ज़्यादा चिंता है क्योंकि आप शायद तुलनात्मक जीवन जीते हैं कि समाज क्या कहेगा या लोग क्या कहेंगे, आपके परिवार के लोग क्या कहेंगे। ये जो चीज़ है ये ज़्यादा आपको ड्राइव करती है जो भी आप डिसीजंस लेते हैं।
तो अब इसमें सही या गलत वाली बात नहीं है, पर मुझे लगता है कि अगर आप अपना विवेक का इस्तेमाल करें और आपको कम से कम ये क्लैरिटी है कि ये दो तरीके हैं, एक इनसाइड आउट एक आउटसाइड इन, और फिर आप इनको सोचते हुए कोई डिसीजन लेते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा डिसीजन होगा। कुछ टाइम पहले मेरी लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स उनके पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट से बात हो रही थी और हम यही बात कर रहे थे कि क्या आप लर्निंग टू अर्न कर रहे हैं या यर्निंग टू लर्न। कहने का मतलब है कि आपका मान लिया जाए रुझान तो है इतिहास में, पर आप कर रहे हैं एमबीए। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि एमबीए करने से जो है वो एक छोटा रास्ता है ज़्यादा पैसे कमाने का। तो इसको मैं कहता हूँ लर्निंग टू अर्न, कि आप सीख ही इसलिए रहे हैं क्योंकि आपको लगता है सीखने का जो सारा मकसद है वो है पैसा कमाना। या इसके विपरीत है यर्निंग टू लर्न, कि आपको अपना रुझान, अपना इंटरेस्ट समझ में आता है और आप फिर लगे हुए हैं अपनी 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 प्रतिभा बढ़ाने में, अपना, अपने कौशल बढ़ाने में, जिसमें आपका जुनून है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है। तो जब उनसे ये बात हो रही थी कि आप अपने लाइफ के डिसीजंस कैसे लेते हैं, लर्निंग टू अर्न के हिसाब से या यर्निंग टू लर्न के हिसाब से, तो बात आई योलो की। तो आज के जो युवा हैं वो ये योलो शब्द बहुत इस्तेमाल करते हैं। योलो होता है यू ओनली लिव वंस। तो मैं योलो से तो सहमत हूँ कि यू ओनली लिव वंस, पर होता क्या है कि जो बहुत सारे युवा हैं वो योलो का बहाना लेकर मेरे हिसाब से कोई शारीरिक रूप से रिस्की काम करते हैं। जैसे योलो कह के दारू पी लेना, बिंज ड्रिंकिंग, या योलो कहकर कोई ड्रग्स ले लेना। तो मैं कह रहा था कि योलो तो ठीक है, पर योलो के बाद फिजियोलॉजिकल रिस्क, शारीरिक जोखिम उठाने के बदले क्यों ना आप एक साइकोलॉजिकल रिस्क, यानी मनोवैज्ञानिक रूप से रिस्की काम करें। और मनोवैज्ञानिक रूप से रिस्की काम से मेरा मतलब है कि इस बात की चिंता कर, करने के बदले कि समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, आप अपना रुझान समझें और आप कोई कोई ऐसा काम करें जो कि आपको लगता है कि वो मीनिंगफुल है, आपकी नज़र में उसका कोई महत्व है। क्योंकि जब आप ऐसा काम करते हैं जिसमें आपका इंटरेस्ट है तो आप ज़्यादा जॉयफुल रहते हैं। तो मैं लंदन में एक संस्था चलाता हूँ जिसका नाम है टाइमलेस लाइफ स्किल्स, और 2013 से मैं भारत के ग्रामीण स्कूलों में के साथ काम कर रहा हूँ। और जब मैं टाइमलेस लाइफ स्किल्स, Kalateet Kaushal के बारे में सोचता हूँ तो मुझे लगता है कि ये इसके दो जो है मुख्य पहलू हैं। एक पहलू है इसका जीविका के लिए तैयार, यानी 21वीं सदी में संदर्भ बदल रहा है, इसमें किस किस्म की चुनौतियां हैं, किस किस्म के अवसर हैं और क्या आप जीविका के लिए तैयार हैं कि नहीं। Kalateet Kaushal का दूसरा पहलू है जीवन के लिए तैयार। जीवन के लिए तैयार से मेरा मतलब है कि एक सार्थक आनंदपूर्ण जीवन जीने की जो है कौशल रखना, how to live a healthy meaningful joyful life.
तो इस वीडियो श्रृंखला में हम फोकस करेंगे जीविका के लिए तैयार, फ्यूचर रेडी, इस पहलू पर, Kalateet Kaushal के इस पहलू पर। तो जब जीविका की बात है तो मुझे लगता है दो बातें यहाँ पर हैं। एक बात है कि बिल्कुल वैसे जैसे पहली और दूसरी औद्योगिक क्रांति के बाद मैकेनाइजेशन और ऑटोमेशन ने वैश्विक अर्थव्यवस्था का स्वरूप बदला था, वैसे ही आने वाले दशकों में कंप्यूटर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स इत्यादि जो हैं, ये टेक्नोलॉजीज़ अर्थव्यवस्था का स्वरूप फिर बदलेंगी। पर भारत जैसे विशाल देश में एक तरफ तो ऐसा बदलाव आएगा, पर दूसरी तरफ एक बहुत ही हाइपर लोकल, बहुत ही ज़्यादा लोकल कॉन्टेक्स्ट में जो है वहाँ पर भी एक अवसर होंगे। और जीविका के लिए तैयार होने भारत जैसे विशाल देश के लिए मुझे लगता है ये दोनों चीज़ें जो हैं इन इन पे हम नज़र रख सकते हैं। तो इस वीडियो श्रृंखला में हम इसके बारे में बात करेंगे। इस वीडियो श्रृंखला में मैं जो भी विचार रख रहा हूँ ये मेरे विचार हैं और मुझे लगता है शिक्षा का एक बहुत ज़रूरी पहलू ये है कि जो जो कि एक लर्नर है उसको किसी भी चीज़ को मल्टीपल पर्सपेक्टिव से देखना चाहिए, भिन्न दृष्टिकोणों से देखना चाहिए और फिर अपना विवेक का इस्तेमाल करके उसको निर्णय लेने चाहिए। तो इस वीडियो श्रृंखला में मैं, मैं जो प्रस्तुत कर रहा हूँ ये मेरे विचार हैं, आप इनको सुनिए और आप और भी अलग विचारधाराओं से अवगत होइए, आप आप जानिए कि और लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं और फिर अपना विवेक जो है उसका इस्तेमाल कर कर अपना निर्णय लीजिए। इस वीडियो श्रृंखला में एक और चीज़ जिस पे हम ध्यान देंगे वो है एक फ्रेमवर्क जो कि एड टू थिंकिंग है, कि जो आपको सोचने में सहूलियत करेगा। तो इस फ्रेमवर्क में मैं कौशल को तीन भागों में बांटता हूँ। एक मैं कह रहा हूँ हार्ड स्किल्स हैं। हार्ड स्किल से मेरा मतलब है कि वो कौशल जो आपको किसी काम करने के लायक बनाते हैं, कोई जहाँ से आपकी जीविका चल पाए, चाहे वो वो डॉक्टर बनना हो, इंजीनियर बनना हो, चार्टर्ड अकाउंटेंट, लॉयर या graphic designer, app designer, three D virtual reality designer, जो भी है, ये इस किस्म के की के कौशल हैं जो आपको निपुण बनाते हैं अपनी जीविका चलाने के लिए। ये हैं हार्ड स्किल्स। फिर इस फ्रेमवर्क का दूसरा जो भाग है वो है सॉफ्ट स्किल्स। सॉफ्ट स्किल्स वो स्किल हैं जो कि आप जो भी काम करेंगे ये आपको काम आएंगे ही, जैसे कम्युनिकेशन स्किल या फाइनेंशियल लिटरेसी, वित्तीय साक्षरता, या नेटवर्किंग या टाइम मैनेजमेंट। तो ये सारी एक और सेट ऑफ स्किल्स हैं जो सॉफ्ट स्किल्स हैं। और तीसरी जो चीज़ है वो है डिस्पोजिशंस। डिस्पोजिशंस का मतलब होता है क्वालिटीज़ ऑफ द माइंड, यानी कि मानसिक प्रवृत्तियाँ। जैसे मैंने एक माइंडसेट कहा कि माइंडसेट है कि सरकारी नौकरी बहुत अच्छी है और बाकी नौकरियां नहीं अच्छी हैं, तो ये एक माइंडसेट है।
एक और माइंडसेट है जब आप जो भी आपके ऊपर कुछ नकारात्मक हो रहा है उसका दोषी किसी और को ठहराते हैं, जो कि विक्टिम माइंडसेट कहलाता है। या फिर रिस्क टेकिंग एक और माइंडसेट है। इस वीडियो श्रृंखला में आगे आने वाले वीडियोस में हम इन तीनों चीज़ों पर हार्ड स्किल, सॉफ्ट स्किल और डिस्पोजिशंस, इन पे एक गहरी नज़र डालेंगे। हमने बात करी थी कि अगर आप ऐसा काम करें जिसमें आपका रुझान है तो वो आप सफलता के आपके चांसेस उसमें ज़्यादा हो जाते हैं। पर कई लोग जो स्पेशली यंग लोग हैं वो जा, जानते नहीं हैं कि उनका जुनून है क्या। तो हम इस बारे में भी बात करेंगे कि अपना जुनून कैसे पहचाना जा सकता है। और इसमें कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने इस पर काफ़ी कुछ शोध करा है। फ्लो की एक कॉन्सेप्ट है मिहेली चिक्सत महाई की, इकिगाई की एक जापानी कॉन्सेप्ट है। तो हम अपना जुनून कैसे पहचान सकते हैं इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। फिर एक बहुत ज़रूरी बात यह है कि जैसे ही अर्थव्यवस्था का रूप स्वरूप बदल रहा है तो कई चुनौतियां भी हैं कि कई सारी जो आज के दिन नौकरियां ये कंप्यूटराइज हो जाएंगी, ये डिसअपियर कर जाएंगी, पर साथ ही कई नई चीज़ें आएंगी। तो आप कितने करियर अवेयर हैं कि आपको कितना पता है कि नई क्या चीज़ें होने वाली हैं, पुरानी क्या चीज़ रहेगी, वो कैसे बदलेगी। तो हम एक वीडियो में नज़र डालेंगे Career Awareness पर। और फाइनली हम चर्चा करेंगे बायोडेटा बनाने पर, इंटरव्यू पर, पर इस पर हम कम ध्यान देंगे क्योंकि इस पर बहुत सारे संसाधन जो हैं ऑनलाइन ऑलरेडी अवेलेबल हैं। पर इसमें मेंटर्स ढूंढने की बात कि आज के दिन में जब हम नॉलेज इकोनॉमी की बात कर रहे हैं तो अगर आपके पास मेंटर्स हैं जो आपको मार्गदर्शन दे सकते हैं, जो आपको प्रेरित कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। तो एक और वीडियो में हम मेंटर्स के बारे में बातचीत करेंगे। Kalateet Kaushal की जीविका के लिए तैयार होने की इस वीडियो श्रृंखला में आपका स्वागत है।